नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल पे World Affairs के अंदर। साथियों आज यहाँ पे 23 जून और शुरू करते हैं 23 जून के बहुत ही शानदार current affairs को पहले क्वेश्चन के साथ में। साथियों आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन दिया गया कि भी हाल ही में किसे चुना गया है as a member of the World Bank IMF high advisory group. तो ये है एक भारतीय जिनका नाम है मोंटेक सिंह अहलूवालिया। यस, तो मोंटेक सिंह अहलूवालिया को देखिए यहाँ पे वर्ल्ड बैंक का जो आईएमएफ की हाई एडवाइजरी ग्रुप है उसमें चुना गया और ये फॉर्मर डेप्यूटी चेयरमैन है यहाँ पे प्लानिंग कमीशन के। आप जानते हैं मेरे साथियों कि वर्तमान में यहाँ पे थिंक टैंक बॉडी है जिसका नाम है नीति आयोग, लेकिन नीति आयोग से पहले भारत में योजना आयोग हुआ करता था, प्लानिंग कमीशन हुआ करता था। और आपको बता दूं कि योजना आयोग के बारे में कही जाती थी कि योजना आयोग को देखिए हेड किया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा, लेकिन उसके एक डेप्यूटी चेयरमैन भी हुआ करते थे। तो मोंटेक सिंह अहलूवालिया यहाँ पे डेप्यूटी चेयरपर्सन थे यहाँ पे प्लानिंग कमीशन के। अच्छा, आप मुझे कमी, आप मुझे कमेंट में जरूर बताएगा कि इन्होंने किस योजना आयोग के तहत में पंचवर्षीय योजना की उप अध्यक्षता की थी, यहाँ पे डेप्यूटी चेयरमैन रहते उसके। ठीक है, हम जब बात करते हैं तो इन्होंने देखिए यहाँ पे मेंबर बनाया गया पे हाई लेवल एडवाइजरी ग्रुप का, यहाँ पे जो वर्ल्ड बैंक एंड आईएमएफ के द्वारा पे स्टैब्लिश की गई है। ये बेसिक यहाँ पे कोविड नाइनटीन के जो पोस्ट जो सिचुएशन सामने आई उस पर बात करने वाली है कि किस प्रकार से इकोनॉमिक क्राइसिस है पूरे विश्व में हुआ और किस प्रकार से देखिए यहाँ पे जो ट्रेडिंग होती है बिटवीन the countries इसको बहुत ज्यादा इफेक्ट पहुंचा है। क्या यहाँ पे ट्रेडिंग से दोबारा से संक्रमण का जो दौर है वो आ सकता है? क्या यहाँ पे जो वेव्स चल रही हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज के अंदर वो यहाँ पे इकोनॉमी को ग्लोबली यहाँ पे ज्यादा सरप्लस करने वाली है? तो इन सबको लेके यहाँ पे ये बात करने वाले हैं इसके ऊपर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया यहाँ पे ये कि यहाँ पे कौन सी गवर्नमेंट है जिसने लॉन्च किया है अपना कोर्स यहाँ पे योगा साइंस। तो योगा साइंस को देखिए लॉन्च करने वाला जो गवर्नमेंट है वो है यहाँ पे दिल्ली गवर्नमेंट। यस, तो दिल्ली गवर्नमेंट ने यहाँ पे इंटरनेशनल डे ऑफ योगा पर यानी कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य में अपने राज्य के अंदर या अपने दिल्ली के दिल्ली के अंदर मेरे साथियों यहाँ पर एक साल का डिप्लोमा जो कोर्स है वो लॉन्च किया है जिसका नाम है meditation and the yoga science. इसे दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया है जो एक अक्टूबर से शुरू किया जाएगा बेसिकली। और यहाँ पे डिप्लोमा कोर्सेज है। इन डिप्लोमा कोर्सेज की जब बात करते हैं मेरे साथियों तो इंस्ट्रक्टर देखिए यहाँ पे कंप्लीटिंग द कोर्स ये ट्रेन कर सकते हैं पीपल्स को, यहाँ पे बहुत सारे लोगों को दिल्ली के अंदर फ्री ऑफ कॉस्ट है। और यहाँ पे बेसिकली कहा जा रहा है कि हम योगा और मेडिटेशन को देखिए डोर टू डोर पहुंचाना चाहते हैं और इसके लिए बहुत सारे योगा सेंटर्स हैं जो दिल्ली में स्टैब्लिश किए जाएंगे। अभी हाल ही में हम जब बात करेंगे तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और योग विज्ञान में डिप्लोमा पाठ्यक्रम का जो शुभारंभ है वो किया गया पे। और देखिए साथ ही हम जब बात करते हैं तो संजय धोत्रे जी इसके मुख्य अतिथि के रूप में शामिल किए गए थे। अभी दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा ना बहुत सारे स्कीम्स है जो रिसेंटली चलाई जा रही थी, जैसे फॉर एग्जांपल इनका ये कहना है कि वो 5000 युवा को ट्रेन करने वाले हैं, जिसके कारण कहा जा रहा है कि देखो हो सकता है कि इंडिया में जो थर्ड वेव है उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा मानी जा रही है और किसी प्रकार से इस बार जो लाइफ केयर सिस्टम है वो खराब ना हो जाए, जो सपोर्ट है वो खराब ना हो जाए, तो हम यहाँ पे 5000 युवा को ट्रेन करेंगे ताकि वो जरूरत पड़ने पर जो मेडिसिन फैसिलिटीज हैं और जो लाइफ सपोर्ट सिस्टम है उसमें ज्यादा हमारा योगदान कर सके। इसमें बहुत सारे ट्रेनिंग से जो दी जाएंगी और बहुत सारे इंस्टीट्यूशन भी हैं जो सेटअप किए जाएंगे। साथ ही साथ इन्होंने एक, एक, एक कार्यक्रम चलाया है जिसका नाम है जहां वोट वहां वैक्सीनेशन। इनका कहना है कि जिस प्रकार से लोग यहां पे वोट करने के लिए आसपास के वोटिंग बूथ में जा सकते हैं, इसी प्रकार से वैक्सीनेशन के लिए भी वो वहां पे जा सकते हैं। तो दिल्ली सरकार का ये मानना है कि शुरुआती 4 हफ्तों के अंदर, के एक महीने के अंदर जितनी भी 45 प्लस की जनसंख्या उनके क्षेत्र में मिलती है, उस क्षेत्र में मिलती है मेरे साथ दिल्ली यूनियन टेरिटरी में पाई जाती है, उन सबको वैक्सीनेट किया जाएगा। उसके बाद सेम कार्यक्रम है चलो जो चलाए जाएंगे 18 से 44 वर्ष के बीचों बीच में। और अभी हाल ही में एम्स के जो डायरेक्टर उनका ये कहना है कि जल्द ही भारत में जो बच्चों के लिए वैक्सीनेशन है वो प्रोवाइड करा दी जाएगी। दिल्ली की हम जब बात करते हैं तो दिल्ली की देखिए यहाँ पे बात करते हैं अनिल बैजल, यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, एलजी साहब हैं, अरविंद केजरीवाल मुख्यमंत्री हैं आम आदमी पार्टी से, मनोज सिसोदिया पे डेप्यूटी सीएम है। 70 सीट आती है कहां पर, विधानसभा में 3 सीट आती है राज्यसभा में और 7 सीट आती है कहां पे लोकसभा के अंदर। ये सारे के सारे पॉइंट्स मैंने डिटेल बता दिए हैं दिल्ली के बारे में। देखिए दिल्ली के बारे में छोटी सी बात को और समझिए कि दिल्ली को देखिए हम जब बात करते हैं भारत की राजधानी का दर्जा दिया गया था 1911 के। आप जानते हैं कि उस समय देखिए ब्रिटिशर्स का राज था, यहाँ पे अंग्रेजों का राज था और दिल्ली दरबार की बात की जा रही है। यहाँ पे फैसला लिया जा रहा है कि दिल्ली को यहाँ पे भारत की राजधानी बनाई जाएगी। लेकिन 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 भारत की इसे यूनियन टेरिटरी घोषित की गई है 1956 में और दिल्ली के अंदर जो एनसीटी बना है जिसे एनसीआर भी कहते हैं मेरे साथियों, ये बेसिकली बना देखिए उन्नीस सौ बयानवे के अंदर। यहाँ पे सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, उनहत्तरवां संवैधानिक संशोधन है जो यहाँ पे किया गया है। ये फैक्ट आपको पता होना चाहिए। चलिए साथियों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी हाल ही के अंदर देखिए हम जब बात करते हैं तो किस राज्य के मुख्यमंत्री ने कोविड नाइनटीन के अंदर जो अनाथ हुए बच्चे हैं उनके लिए आशीर्वाद योजना की शुरुआत की है। तो आशीर्वाद योजना की शुरुआत की यहाँ पे उड़ीसा राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक जी के द्वारा। देखिए सेम कार्यक्रम चलाया जा रहा है जैसे अन्य राज्यों ने किया है। उनका कहना है कि जब तक यहाँ पे बच्चे वयस्क नहीं हो जाते उनके भरण पोषण की जिम्मेदारी यहाँ पे राज्य सरकार की रहेगी और राज्य सरकार उनको भरण पोषण करने के लिए प्रति माह बेसिस पे कुछ पैसा है जो देने वाली है। साथ ही साथ जो बालिकाएं हैं, जो देखिए बच्चियां हैं, उनके सिक्योरिटी का देखिए पूरा का पूरा जो दामोदार है वो सरकार के ऊपर रहेगा और सरकार उनके भरण पोषण के साथ साथ उनकी शिक्षा की व्यवस्था भी की जाएगी। तो इस योजना को नाम दिया गया पे आशीर्वाद योजना। देखिए बहुत सारे राज्यों ने इस तरह की योजनाएं चलाई है मेरे साथियों। हम जब बात करते हैं उड़ीसा के बारे में लेटेस्ट, तो लेटेस्ट अभी उड़ीसा में देखिए राजा पर्वा जो फेस्टिवल था वो ऑर्गेनाइज किया गया था और साथ ही साथ यहाँ पे हम जब बात करते हैं तो कछुओं को संरक्षित करने के लिए जो ऑलिव रिडल कछुए हैं उन्हें संरक्षित करने के लिए जो ऑपरेशन ओलिविया है वो चलाया जाता है कहाँ पे, इसी राज्य के अंदर, उड़ीसा राज्य के अंदर। उड़ीसा राज्य की जब बात करते हैं तो इसका उत्कल दिवस बनता है 1936 से मनाया जा रहा है, जो 1 अप्रैल को देखिए उड़ीसा की स्थापना की गई थी।
उड़ीसा के संभलपुर के अंदर ही देखिए भारत का सबसे लंबा डैम है जिसका नाम है हीराकुंड डैम, जो बना हुआ है महानदी के ऊपर मेरे साथियों। यस, सबसे बड़े डैम की बात नहीं कर रहा मैं, सबसे लंबे डैम की बात कर रहा हूं। तो लॉन्गेस्ट डैम इन इंडिया वो है कौन सा? हीराकुंड डैम, जो कहां पर है? संभलपुर जिले में है। यहाँ पे देखिए पहाड़ियां पड़ती हैं ईस्टर्न घाट की। यहाँ पे तीस जिले हैं। गणेशी लाल देखिए यहाँ पे गवर्नर है, नवीन पटनायक जी मुख्यमंत्री हैं बीजेडी से। इक्कीस सीट आती है लोकसभा के अंदर, दस सीट आती है देखिए राज्यसभा के अंदर, और एक सौ सैंतालीस सीट कहां पर है? विधानसभा के अंदर है। ये सारे के सारे फैक्ट मैंने आपको डिटेल से बता दी है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में लॉरेन हबर्ड की बात करते हैं। ये ओलंपिक्स में क्वालिफाई करने वाली पहली ट्रांसजेंडर हैं जो वेट लिफ्टिंग में आई हैं, और इन्हें शामिल कराने के लिए एक देश ने अपने कानून में बहुत बड़ा संशोधन किया है। तो क्वेश्चन बना है कि किस देश के कानून ने अपने नियमों में संशोधन किया है इन्हें ओलंपिक्स में भेजने के लिए, तो उस देश का नाम है क्या मेरे साथ में? न्यूजीलैंड है। यस, तो न्यूजीलैंड की यहाँ पे देखिए बहुत ही फेमस यहाँ पे वेट लिफ्टर है जिनका नाम है लॉरेन हबर्ड, और ये ओलंपिक्स में शामिल होने वाले देखिए ओलंपिक्स में शामिल होने वाले यहाँ पे पहले ट्रांसजेंडर हैं, जो पहले ट्रांसजेंडर एथलीट है जो ओलंपिक्स में शामिल किए जाएंगे। 87 प्लस कैटेगरी के अंदर देखिए ये पार्टिसिपेट करने वाले हैं बेसिकली, और यहाँ पे फोर्थ ओल्डेस्ट वेट लिफ्टर है इस ओलंपिक्स के अंदर। इनकी जो आयु है वो है 43 इयर्स की। तो ये मैंने बता दिया है। देखिए इस साल यहाँ पे समर ओलंपिक्स आयोजित किए जाएंगे। ये पिछले साल होने वाले थे लेकिन इस साल हो नहीं पाए थे, पिछले साल हो नहीं पाए थे, तो इस साल टोक्यो में इसका आयोजन किया जा रहा है। आपके सामने नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है। अभी हाल ही में यहाँ पे कौन है वर्तमान में चेयरमैन, जो देखिए सेबी की एक ऑर्गेनाइजेशन है जिस सेबी के द्वारा देखिए दोबारा से पुनर्गठित किया गया था, उसका नाम है टेक ओवर पैनल। तो टेक ओवर पैनल के जो अध्यक्ष हैं, जो सेबी की ही एक देखिए पुनर्निर्मित ऑर्गेनाइजेशन है, उसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? उसके अध्यक्ष यहाँ पे एन के सोढ़ी जी। अभी इसमें मैं बता रहा हूं क्यों क्वेश्चन बना है। तो सेबी के अंदर देखिए रिकॉन्स्टिट्यूट किया गया यहाँ पे एक टेक ओवर पैनल को, जिसके अंदर मेरे साथियों एमडी के देखो जो डियोलाइट के एमडी है जिनका नाम है एन वेंकटरमन, उसे न्यू मेंबर बनाया गया है। और इसके देखिए जो चेयरपर्सन है वो है एन के सोढ़ी जी, आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो यहाँ पे हम जब बात करते हैं टेक ओवर पैनल के बारे में, तो जस्टिस एन के सोढ़ी यहाँ पे चेयरमैन है। ये फॉर्मर चीफ जस्टिस है पे court of Haryana, court of Karnataka और कोर्ट ऑफ केरला के। और हम जब बात करते हैं देखिए वर्तमान में चेयरमैन है कहाँ के, करंट टेक ओवर पैनल के। यहाँ पे डेरियस खंबाता, ये फॉर्मर एडवोकेट जनरल है महाराष्ट्र के। थॉमस मैथ्यू टी, ये फॉर्मर चेयरमैन है एल आई सी के हैं। और वर्तमान में देखिए जो न्यू मेंबर जोड़े गए हैं इसमें वो है एन वेंकटरमन, जो यहाँ पे एमडी सीईओ है यहाँ पे डियोलाइट इंडिया के। ये न्यू मेंबर जुड़े हैं यहाँ पे 20 तारीख को, और इसी को मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया है। देखिए हम जब बात करते हैं सेबी के बारे में, securities and exchange board of India है जिसके वर्तमान में अजय त्यागी जी चेयरपर्सन है। इसकी स्थापना हुई थी 1988 में by the government of India, लेकिन इसे स्टैट्यूटरी बॉडी बनाया गया था उन्नीस सौ बयानवे के अंदर। मेरे साथियों हम जब बात करते हैं इसका मुख्य मुख्यालय कहां पर है, वो पड़ता है मुंबई के अंदर। लेकिन चार जगह पे इसके देखिए कहने के जो ऑफिस है और बनाए गए हैं, जिन्हें बोलते हैं रीजनल ऑफिस, जो कलकत्ता, दिल्ली, चेन्नई और अहमदाबाद में बने हुए हैं। इसका बेसिकली क्या काम है कि सिक्योरिटी मार्केट को देखिए पे रेगुलेट करना, साथ ही साथ में यहाँ पे इन्वेस्टर्स की जो इंटरेस्ट रेट है उसे सिक्योर करना और यहाँ पे इन्वेस्टर्स को देखिए एजुकेट करना ताकि वो किसी प्रकार से ज्यादा लॉस ना खाए शेयर मार्केट के अंदर। तो आप कह सकते हैं कि भारत में शेयर मार्केट को कंट्रोल करने वाला पूरा का पूरा जो बोर्ड है वो सेबी है। आप जानते हैं मेरे साथियों कि भारत में बहुत बड़ा स्कैम होता है शेयर मार्केट के अंदर, द हर्षद मेहता स्कैम। आपने देखिए जो एक ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देखिए सीरीज भी आई थी स्कैम 1992, उसके बाद ही देखिए कहीं ना कहीं सेबी है ये मुख्य तौर पे काम करना शुरू कर दिया था ताकि इस तरह के जो स्कैम्स है वो भारत में दोबारा ना हो। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये पूछा गया कि आज हम जब बात करते हैं 23 जून को, तो 23 जून को इनमें से कौन सा डे है जो हर साल सेलिब्रेट किया जाता है? तो यहाँ पे मनाते साथ ही कौन से देखिए international Olympics day. Yes yes yes, international Olympics day है जो आज ही के दिन यहाँ पे सेलिब्रेट किया जा रहा है। देखिए विश्व के सबसे बड़े खेलों में से एक यहाँ पे ओलंपिक्स गेम्स जो हर साल यहाँ पे चार वर्षों के अंतराल के बाद देखिए आयोजित किए जाते हैं। हम जब बात करते हैं तो तेईस जून को ही देखिए ओलंपिक्स डे की शुरुआत मानी जाती है। ऐसा हुआ क्यों है जरा समझिए। देखिए तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को यहाँ पे देखिए बारह कंट्रीज के डेलीगेट्स थे जो सोरबोन पेरिस में इकट्ठे हुए थे और पीरे डे कोबेटिंग के प्रपोजल ने देखिए ओलंपिक्स को दोबारा से शुरू करने की योजना बनाई थी। और इसी प्रपोजल को कहा जाता है कि इसी प्रपोजल ने कहीं ना कहीं इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी की फाउंडेशन की थी और उसी के दो साल बाद यहाँ पे आधुनिक ओलंपिक्स गेमों की शुरुआत की गई थी। कहां पर मेरे साथी? ग्रीस के अंदर। यस, तो यहाँ पे एथेंस ग्रीस के अंदर यहाँ पे आधुनिक आधुनिक जो ओलंपिक गेम्स हैं इनकी शुरुआत हुई है कब? यहाँ पे 6 अप्रैल से 15 अप्रैल अठारह सौ छियानवे में, और 14 कंट्रीज थी जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया था। तो आप कह सकते हैं कि उसकी शुरुआत के लिए 23 जून अठारह सौ चौरानवे को पेरिस में ही पहली बार मीटिंग हुई थी और इसी मीटिंग के बाद इंटरनेशनल ओलंपिक्स कमेटी की स्थापना की गई थी। और आज ही के दिन को मेरे साथियों मनाते हैं पे क्या? ओलंपिक्स डे के रूप में। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछेंगे थीम क्या है, तो थीम है यहाँ पर stay healthy stay strong stay active with the Olympic day workout on June 23। ये बात यहाँ पे की जा रही है, ये बात याद कर लीजिएगा, एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। रिसेंटली अभी हाल ही में यहाँ पे कौन से भारतीय शॉर्ट पुट प्लेयर हैं जो क्वालिफाई कर चुके हैं टोक्यो ओलंपिक्स के लिए, तो उनका नाम है तजिंदर पाल सिंह जी। यस, तो तजिंदर पाल सिंह जी हैं जो क्वालिफाई कर चुके हैं टोक्यो ओलंपिक्स में शॉर्ट पुट्स के अंदर, और इन्होंने देखिए मेरे साथियों अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है इसके अंदर। तो यहाँ पे इक्कीस पॉइंट वन जीरो, इक्कीस पॉइंट वन जीरो का देखिए यहाँ पे क्वालिफाई मार्क था और 21.49 देखिए क्वालिफाई मार्क से ज्यादा फेंका इन्होंने, क्वालिफाई करना था 21.10 पर और इन्होंने फेंक दिया 21.49 और अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया इनके द्वारा। हम बात करते हैं तजिंदर पाल सिंह की, देखिए तो इनको अर्जुन अवार्ड मिला है 2019 के अंदर। ये फैक्ट आपको याद करना पड़ेगा, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। अभी हाल ही में देखिए बहुत सारे भारतीय हैं जो कहीं ना कहीं चुने जा चुके हैं। अब देखना है कि किस प्रकार से भारतीय लोग अपने पराक्रम का प्रदर्शन करते हैं इस बार ओलंपिक्स गेम्स के अंदर।
नेक्स्ट क्वेश्चन बना है कि अभी हाल ही में वो कौन सी पहली भारतीय महिला बन चुकी है जिन्हें अपॉइंट किया गया as a AIBA coaches committee members में, तो वो है डॉक्टर तदंग यहाँ पे मीनू। तो डॉक्टर तदंग मीनू है, ये पहली वुमेन, पहली इंडियन वुमेन है to be the member of coaches committee of the International Boxing Association AIBA। ये कहाँ से आती हैं? बेसिकली आती है अरुणाचल प्रदेश से। देखिए ये असिस्टेंट प्रोफेसर है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी के अंदर और इन्हें बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है in the field of boxing. और साथ ही साथ देखिए चेयरमैन रह चुकी है बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की वुमेन कमीशन, वुमेन कमीशन के अंदर। ये दो साल के लिए, सॉरी ये चेयरमैन थी यहाँ पे बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया की वुमेन्स के अंदर और दो साल के लिए इन्हें कमीशन किया गया था, ठीक है। देखिए हम जब बात करते हैं द इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के बारे में तो 1946 को इसकी स्थापना हुई थी लॉजेन स्विट्जरलैंड में, इसका हेडक्वार्टर पड़ता है। बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश की जहां से ये आती है, तो देखिए अरुणाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा दिया, दिया गया पे 1987 में। आप जानते हैं कि मेरे साथियों अरुणाचल प्रदेश को यहाँ पे नेफा के नाम से भी जाना जाता था और यहाँ पे आजादी से पहले जब भारत को आजादी नहीं मिली थी तो आजादी से पहले यहाँ पे भारत का सिर्फ यही एक राज्य था जिसकी सीमा यहाँ पे चाइना के साथ मिलती थी और उस सीमा को देखिए 1914 में एक नाम दिया गया था जिसे बोलते हैं मैकमोहन रेखा, द मैकमोहन लाइन। ये फैक्ट याद कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे बहुत ही फेमस एक क्षेत्र पड़ता है ताबांग। देखिए ताबांग वो क्षेत्र है जहां से बात कही जा रही है कि जो अगले दलाई लामा है वो चुने जाएंगे। यस मेरे साथियों, देखिए दलाई लामा यहाँ पे किसी व्यक्ति का नाम नहीं है, ये पद का नाम है। जिस प्रकार से देखिए हमारे बहुत सारे धर्मगुरु होते हैं तो बुद्धिज्म के अंदर यहाँ पे जो धर्मगुरु है उनका नाम यहाँ पे दलाई लामा का जो पद है वो दलाई लामा दिया गया और ये साफ साफ कहा जा चुका है, ये बात कही जा रही है कि अगले जो धर्मगुरु चुने जाएंगे वो ताबांग से ही चुने जाएंगे। हम जब बात करते हैं मेरे साथियों, देखिए बीडी मिश्रा जी गवर्नर है, पेमा खांडू मुख्यमंत्री हैं, एक सीट आती है राज्यसभा के अंदर, दो सीट आती है लोकसभा के अंदर, ये बात मैंने आपको बता दी है। और हम जब बात करते हैं देखिए यहाँ पे इधर, तो यहीं पर मेरे साथियों भारत के सबसे लंबे सड़क पुल की बात की जा रही है जो नदी पर बनाया गया मेरे साथियों। आप जानते हैं कि यहाँ पे भूपेन हजारिका सेतु, यस, जो ब्रह्मपुत्र की जो सहायक नदी है जिसका नाम है लोहित नदी, उस पर बना हुआ है और ढोला से सदिया तक ये पुल जाता है। ये फैक्ट आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे कौन सी आईआईटी है जिसने कह दिया कि एलोवेरा की यहाँ पे यूजफुल हो सकती है इन, इन मेकिंग मेमोरी चिप्स। तो देखिए हम जब बात करते हैं एलोवेरा के बारे में तो इसको बात की गई यहाँ पे आईआईटी इंदौर के द्वारा। देखिए आईआईटी इंदौर का कहना है कि आईआईटी इंदौर ने रिसर्च किया, उसमें कहना है कि हम जो एलोवेरा है उसमें ऐसे केमिकल्स पाए जाते हैं जो चिप की एफिशिएंसी को देखिए बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ साथ ही साथ यहाँ पे इसमें ऐसे बहुत सारे केमिकल्स हैं, बहुत सारे ऐसे केमिकल्स भी हैं जो यहाँ पे चिप के अंदर पाए जाने वाली जो कंडक्टिविटी है उसे बढ़ा घटा दोनों सकते हैं और यहाँ पे जो ग्लोबल चिप शॉर्टेज है ना उसे कम किया जा सकता है। ऐसी खोज की गई यहाँ पे आईआईटी इंदौर के द्वारा।
ठीक है, हम जब बात करते हैं आईआईटी इंदौर के बारे में, इंदौर के बारे में देखिए इंदौर यहाँ पे भारत के सबसे स्वच्छ शहरों में से एक है और भारत में देखिए इंदौर पहला ऐसा देखिए क्षेत्र है, एक ऐसा शहर है जहाँ पे आईआईटी भी है और आईआईएम भी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट भी है। चलिए आपके लिए आज का होमवर्क क्वेश्चन यहीं पर है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि इंदौर शहर के अंदर आईआईटी और आईआईएम की स्थापना किस वर्ष में की गई थी, किस वर्ष में ये दोनों के दोनों स्थापित किए गए थे इंदौर के अंदर, और भारत के सबसे स्वच्छ शहरों में से एक यहाँ पे कौन सा है, इंदौर। देखिए साथियों, हम जब बात करते हैं यहाँ पर तो बहुत सारे आईआईटीज में भी बहुत सारी खोज की गई है। जैसे फॉर एग्जांपल अभी आईआईटी रोपड़ ने देखिए एक यहाँ पे जीवन वायु जो बनाया है यंत्र, साथ ही साथ आईआईटी रोपड़ ने देखिए फेक बस्टर को यहाँ पे जारी किया है जो यहाँ पे आ, आपकी चेहरे की भाव से पता कर लेगा। फिर देखिए तीन यूनिवर्सिटीज हैं जो यहाँ पे क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप आ चुकी हैं, जिसमें आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली और आईआईएससी बैंगलोर है। और आईआईटी खड़गपुर ने देखिए यहाँ पे एक अर्ली साइक्लोन डिटेक्शन टेक्निक को डेवलप किया है। ये बहुत सारी खोज है जो अभी लेटेस्ट की गई है। इनमें से कौन सी भारतीय अमेरिकन केमिस्ट हैं जिन्हें अवार्ड दिया गया पे यूरोपियन इन्वेंटर 2021 का अवार्ड? तो ये मिला देखिए सुमित्रा मित्रा जी को। तो सुमित्रा मित्रा जी देखिए जो बहुत ही फेमस यहाँ पे देखिए भारतीय अमेरिकन है और बहुत ही फेमस देखिए यहाँ पे केमिस्ट केमिस्ट मानी गई है। इन्होंने भी हाल ही में इन्होंने भी हाल ही में डेसेंट देखिए हम जब बात करते हैं तो दांतों में इस्तेमाल किए जाने वाला जो मटेरियल है, जो हमारे दांतों में सड़न भरते समय यूज किया जाता है, उसमें इस प्रकार का कंपोजिशन तैयार किया है जो बहुत लंबे समय तक चलने वाला है। और वर्ल्ड वाइड और वर्ल्ड वाइड देखिए यहाँ पे बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे तकरीबन तकरीबन देखिए एक बिलियन के आसपास जो रिस्टोरेशन है वो किया जा चुका है यहाँ पे टूथ्स का। ये बहुत बड़ी बात की जा रही है। और इन्होंने देखिए एक जो फिलिंग है वो तैयार की है जो दांतों में भरी जाती है सड़न से बचाने के लिए। देखिए यहाँ पे आप जानते हैं मेरे साथियों कि जो हमारे दांत हैं, दांतों के सबसे ऊपर पाए जाने वाली जो परत है वो इनामल की है और यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम फॉस्फेट का जो इस्तेमाल है वो किया जाता है। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या है कि देखा गया कि वो जो फिलिंग है ना वो कई बार यहाँ पे जल्दी यहाँ पे खत्म होना शुरू हो जाती थी और जिन लोगों के अंदर दांतों के बारे में बहुत तकलीफ थी उनको ये अक्सर देखा जाता कि उन्हें बार बार फिलिंग करानी पड़ती थी। तो यहाँ पे इस प्रकार से कंपोजिशन तैयार किया गया कि ये फिलिंग अब आपको बार बार नहीं करानी है और ये बहुत रेवोल्यूशनरी स्टेप है जो लिया गया है। तो ये देखिए हमने बात की इनके बारे में। अभी हाल ही में देखिए इंडिया ने सबसे ज्यादा वैक्सीन की हैं एक दिन के अंदर, तो एक दिन में कितनी वैक्सीन लगी है तो आंसर है 80 लाख। यस, मतलब मतलब ये है कि हमने तकरीबन तकरीबन इसराइल को निपटा दिया वैक्सीनेशन में। यस, देखिए अभी हाल ही में 21 जून को मेरे साथियों जब हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य में, तो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के उपलक्ष्य में फ्री वैक्सीनेशन कार्यक्रम चला गया, जिसमें सरकार ने कहा कि हमें बढ़ चढ़ के वैक्सीनेशन को बढ़ावा देना है और इसी के तहत कह रहे हैं कि हमें अगर भारत में तीसरी लहर से निपटना है तो हमें वैक्सीनेशन ड्राइव को बहुत आगे तेज गति से बढ़ाना पड़ेगा। तो कहीं नहीं कहीं नहीं कहीं ना कहीं देखिए राज्य सरकारों ने केंद्र सरकारों ने मिलकर यहाँ पे मास वैक्सीनेशन ड्राइव चलाया था और हमने देखिए एक दिन में अस्सी लाख जो वैक्सीनेशन देके एक रिकॉर्ड है जो स्टैब्लिश किया है। खैर लेट हुए, लेकिन चलो अच्छी बात यह है कि हुआ तो है ये कम से कम।
अगर यही स्पीड चलती रहती है तो बहुत ही जल्द यहाँ पे पूरी की पूरी जनसंख्या तो नहीं कह सकते, लेकिन जनसंख्या का बहुत बड़ा अनुपात है जो वैक्सीनेट हो जाएगा और जिससे देखिए फिर यहाँ पे जो खतरे का जो संभावना है वो काफी कम हो जाएगी। तो आप कह सकते हैं कि सर हमने तकरीबन तकरीबन यहाँ पे एक दिन के अंदर पूरी की पूरी इजराइल है, देखिए इजराइल की जनसंख्या ज्यादा नहीं है, आप कह सकते हैं कि इजराइल की जनसंख्या लगभग लगभग अस्सी नब्बे लाख के आसपास ही है। आप मान लीजिए कि हमने एक दिन के अंदर ही पूरा का पूरा इजराइल है उसे वैक्सीनेट कर दिया है। ये बहुत बड़ी बात है भारत के लिए भी, जहां पे संभावनाएं कम है लेकिन कोशिश जारी चल रही है। अभी हाल ही में देखिए यहाँ पे जाने तो जहां ने कार्यक्रम चलाया गया है, यहाँ पे हम देखिए बात करते हैं मेरे साथियों, साथ ही साथ में सेफ हम सुरक्षित तुम कैंपेन चल रहा है। यहाँ पे वेयान जम्मू कश्मीर के अंदर पहला गांव है जो पूर्ण रूप से वैक्स देखिए कोविड फ्री कर दिया गया पे, वैक्सीनेट वैक्सीनेट कर दिया गया था पे, जिसकी टोटल जो एडल्ट पॉपुलेशन वो वैक्सीन कर दी गई है, ये था। तो साथियों ये है आज का हमारा पूरा का पूरा current affairs सेशन। मैं उम्मीद करता हूँ आपको चीजें पसंद आई होंगी, बहुत ही कुछ नया जानकारी आपको यहाँ पे मिली होगी। चलिए अब देखिए आते हैं हमारे वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पर, वही है Unacademy पर आपके लिए बहुत कुछ नया है। आप अपने प्रिपरेशन को बूस्टअप कर सकते हैं Unacademy की लर्निंग एप्लीकेशन के माध्यम से। और साथियों सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि मेरा स्पेशल इंडियन ज्योग्राफी का जो बैच है वो आ चुका है। मेरा स्पेशल यहाँ पे इंडियन ज्योग्राफी का जो बैच है साथियों वो आ चुका है। आप यहाँ पे Unacademy की प्लस पे जाइए, एसएससी कैटेगरी के अंदर रोज शाम के छह बजे मेरी क्लासेस हो रही हैं और बहुत ही शानदार तरीके से कंसेप्चुअली आपको मैं पूरी की पूरी इंडियन ज्योग्राफी यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ। ठीक है, तो आपके लिए डेली लाइव क्लासेस हैं, यहाँ पे स्ट्रक्चर कोर्स मिलने वाला है, अनलिमिटेड एसेस है। तो अगर आप एसएससी एस्पायरेंट हैं तो 23 जून से संकल्प और सफलता बैचेस हैं कि आज से जो बैचेस हैं वो शुरू किए जा रहे हैं। आप इन बैचेस को ज्वाइन कीजिएगा, आपके प्रिपरेशन को बहुत बूस्टअप मिलने वाला है। एक इंफॉर्मेशन और है कि अभी के अभी यहाँ पे सब्सक्रिप्शन को ले लीजिए, क्योंकि मेरे साथियों यहाँ पे प्राइसेस में हैक होने वाला है। तो जस्ट यूज कीजिए मेरा कोड यहाँ पे HTSIR10, सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पे देखिए इस फीस को पे ना कीजिएगा, यहाँ पे यूज कीजिए मेरा कोड ताकि the prices will fall down for you. ठीक है साथियों, तो इस संडे देखिए होने वाला बहुत ही शानदार एसएससी कॉम्बैट जिसे आप अनलॉक कर सकते हैं by using my code HTSIR10। और बता दूं कि PDF को प्राप्त करने के लिए आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए जो है Harish Tiwari Sir Unacademy. तो साथियों ये था हमारा पूरा का पूरा सेशन। उम्मीद करता हूँ आपको चीजें पसंद आई होंगी। सो घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए। हम मिलेंगे इसी तरह से और भी नए सेशन में। तब तक के लिए मेरे साथियों जय हिंद, जय भारत।